बाहुबली मूवी का ये सीन तो आपने जरूर देखा ही होगा, जिसमें सुनहरे रंग की विशाल मूर्ती को अपने राज्य में स्थापित करने से पहले, उसके आधार में मूर्ती के पैरों के नीचे लाल रंग के बड़े धेर रखे जाते हैं, लेकिन ऐसा क्यूँ? आपको लगता होगा कि इसका उप्योग मूवी के सीन को और भी शांदार बनाकर, उसमें लाल रंग को बिखेरने के लिए किया गया होंगा, लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है, इसके पीछे की रियालिटी कुछ और ही है, इसका सीधा संबंध विग्यान से है, मूर्ती को पहले उसके नीचे लाल रंग के धेर रखे जाते हैं, ताकि जब मूर्ती को घोड़े, हाथी और मनुश्यों की सहायता से लंबवत स्थापित किया जाता है, तो एकाईक जमिन से टकराने पर उतपन जटके के कारण मूर्ती में दरार ना आये, लाल रंग के धेर मूर्ती म उतपन होने वाले संभावित जटके को अवशोशित कर लेते हैं, और बिना किसी नुकसान के मूर्ती को अखंता से स्थापित करने में सहायता करते हैं, अब आप समझ गए होंगे कि यह कोई मनोरंजन नहीं बलकी विज्ञान है झाल